जय जोहार संगवारी हो, आप मन देखत हो cgfarmer और मैं आप मन के दोस्त मुरलीधर साहू। तो संगवारी हो, आज हमन लाल भाजी के बारे में बात करबो। ये लाल भाजी के जो फसल है येला कैसे लगाए जाथे और का का सावधानी एमा बरतना चाहिए और कितना दिन के एकर फसल चक्र हरे और कैसे हमन ला एमा आमदनी हो सकत है। तो संगवारी हो, वीडियो में अंत तक बने रहिहा और यदि आप मन नया है ये चैनल में तो हमार चैनल ला सब्सक्राइब करो और वीडियो पसंद आई तो आप मन वीडियो ला लाइक जरूर करो। तो संगवारी हो, लाल भाजी लगाए से पहले हमन ला ज़मीन तैयार करना पड़थे और ज़मीन तैयार करे के बाद सबसे पहले अच्छा गहरा जोताई करना है। गहरा जोताई करे के बाद ओमा रोटावेटर चलवा देना है। रोटावेटर चलने के बाद हमन ला क्यारी बना लेना चाहिए या तो फिर मांदा या फिर मेड़ खींच देना चाहिए। एमा मांदा या मेड़ बना के भी बुआई कर सकथन और क्यारी में भी बुआई कर सकथन। और जब क्यारी बनाथन वही टाइम में हमन ला थोड़ा सा डीएपी और सुपर फास्फेट डाल देना चाहिए, जेकर से हमन ला पैदावार अच्छे से अच्छा मिल सके। और सीधा एकर बाद फिर बीज डालना है संगवारी हो। और बीज छिड़के के बाद में एकर बाद हमन ला हल्का पानी के सिंचाई कर देना है। फिर का होथे, तीन से चार दिन में हमन के जो फसल है वो निकले बर धर लेथे और लगभग पंद्रह से बीस दिन के बाद ओकर फसल पूर्ण रूप से तैयार हो जाथे। ऐसे तो लाल भाजी में कोई प्रकार के समस्या नहीं आए, लेकिन गर्मी के दिन में अक्सर जो लाल भाजी के पत्ता है वो हल्का सा सफ़ेद सफ़ेद दिखाई देने लग जाते हैं। ये बहुत ज़्यादा गर्मी होए के वजह से होते हैं और दूसरा फंगस अटैक के कारण होते हैं। तो एकर लिए हमन ला कार्बेंडाजिम या फिर मैंकोजेब के जो मिक्स मिश्रण है एला दस लीटर पानी में हमन ला दस से बारह ग्राम मिक्स करके छिड़कना चाहिए। और संगवारी हो, एकर तैयार पौधा ला ज़्यादातर तो सीधा उखाड़ लिया जाथे। उखाड़े के बाद छोटे छोटे बंडल बांध करके एला मार्केट ले जा सकत हन, या तो फिर दूसरा तरीका है कि हमन कोई हंसिया या तो फिर कोई धारदार चाकू या फिर कुछ और है ओकर जरिए भी ओला काट के अलग कर सकथन और ओला छोटे छोटे बंडल बांध करके अच्छे से धो के मंडी लेके जा सकथन। का है, अभी वर्तमान समय में मंडी रेट अट्ठारह से बीस रुपए के आसपास चलत है। एकर से हमन ला प्रति एकड़ तीस से पैंतीस हज़ार तक के मुनाफा आराम से हो सकत है। संगवारी हो, आप मन ले यदि ये वीडियो अच्छा लगिस होही तो हमर वीडियो ला लाइक करहो और एकर अलावा आप मन ला और कुछ जानकारी चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताओ। तो संगवारी हो, आज के लिए बस इतना ही। मिलथन फिर एक नवा वीडियो में, तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।